Good morning dear students. Today we will explain perimeter and area chapter 18 lecture 1 class 5. इस चैप्टर में बेटा हम आपको बताएंगे पेरीमीटर एंड एरिया के बारे में। सबसे पहला आपका टॉपिक स्टार्ट होता है पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल। रेक्टेंगल का पेरीमीटर कैसे फाइंड करते हैं, पेरीमीटर एक्चुअली में होता क्या है, ये हम आपको बता रहे हैं। चलिए एक रेक्टेंगल लेते हैं। पहले रेक्टेंगल क्या होता है बेटा, ये तो आपको पता ही है। ये क्या है, रेक्टेंगल ए बी सी डी। इसमें क्या होता है, अपोजिट साइड्स जो होती हैं वो इक्वल होती हैं और कैसी होती हैं, पैरेलल। ये इसके इक्वल होगी और पैरेलल होगी, ये दोनों आपस में इक्वल होंगी और पैरेलल होती हैं। ये क्या होता है, रेक्टेंगल। पेरीमीटर क्या होता है बेटा, पेरीमीटर होता है बेटा किसी एक पॉइंट से चलिए और लौट करके उसी पॉइंट पर आ जाइए। ये जो डिस्टेंस होती है ना, यहाँ वापस आ गए, बस यही पेरीमीटर है बेटा। ये क्या है आपका पेरीमीटर, यानी कि A B plus B C plus C D plus D A, ये क्या हो गया बेटा, पेरीमीटर कंप्लीट आपका हो गया। अगर आपकी ये लेंथ है, ये ब्रीथ है, तो ये ब्रीथ है तो ये भी बी ब्रीथ ही हो जाएगी, बी हो जाएगी, और ये एल है तो ये भी एल हो जाएगी। यानी कि पेरीमीटर, यानी कि पेरीमीटर क्या लिखते हैं, पी, यानी कि पेरीमीटर क्या होगा, A B plus B C plus C D plus C D plus D A. यानी कि वैल्यू पुट करेंगे बेटा, ए बी की जगह क्या लिखेंगे, एल प्लस बी सी की जगह क्या लिखेंगे, बी, सी डी की जगह क्या लिखेंगे बेटा, एल, रिप्लेस कर रहे हैं सबको बेटा। डी ए की जगह क्या लिखेंगे, बी, यानी कि सॉल्व करिए, एल कितनी बार है बेटा, टू बार, यानी टू एल हो, सॉरी बी कितना है, दो बार है, टू बी हो गया, प्लस एल कितने हैं, टू, यानी टू एल हो गए। टू को बाहर कॉमन निकाल लेंगे तो क्या हो जाएगा, बी प्लस एल, तो पेरीमीटर क्या हो गया, टू बी प्लस एल। ये फॉर्मूला हो गया बेटा, ये क्या हो गया, फॉर्मूला पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का। यानी कि आप ऐसे ना करके, प्रोसेस ये ना करके डायरेक्ट क्या करेंगे, फॉर्मूले का यूज करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। पेरीमीटर इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू एल प्लस बी।
समझ में आ गया होगा बेटा। नेक्स्ट क्या है आपका, पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर। क्या है बेटा, पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर। अब स्क्वायर का पेरीमीटर कैसे फाइंड करना है बेटा, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। देखिएगा बेटा, यहाँ स्क्वायर ले रहा हूँ मैं एक। स्क्वायर की ऑल साइड इक्वल होती हैं, आपको पता है बेटा। ये क्या है, A B C D square, all side equal है इसकी। मान लीजिए स्पीड कितना, कितना साइड है इसकी, ए, ये भी ए है तो ये भी ए होगी, ये भी ए होगी, ये भी ए होगी। तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या बनेगा बेटा इसका, स्क्वायर का फोर साइड है A B plus B C plus C D plus D A. कैसे लिखेंगे, A B plus B C plus C D plus D A, यानी कि वैल्यू पुट करेंगे। ए बी क्या है, ए है, बी सी भी ए है, सी डी भी ए है और डी ए भी क्या है, ए है। यानी कि कितने ए हो गए, वन टू थ्री फोर, कितना ए हो गया, फोर ए। पेरीमीटर क्या हो गया, फोर ए। इसको ऐसे ही बोल सकते हैं, perimeter equal to four into A क्या है, साइड है ना बेटा, यानी कि साइड, फोर इंटू साइड। तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या हो गया बेटा, फोर इंटू साइड। और पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या हो गया, टू एल प्लस बी या टू बी प्लस एल, यानी बी क्या है, ब्रीथ, और एल क्या है, लेंथ। बेटा ये दो फॉर्मूले आपके पेरीमीटर निकालने, निकालने के लिए हेल्पफुल होंगे। आइए एक्सरसाइज पे आते हैं बेटा। एक्सरसाइज 18.1 देखेंगे बेटा। क्वेश्चन फर्स्ट रीड करते हैं। Find the perimeter of these objects by using the formula, be careful with the units. First देखिए बेटा, पेरीमीटर फाइंड करना है। एक टेबल दिखाई दे रही है आपको, इसका शेप कैसा है, रेक्टेंगल। क्यों? क्योंकि इसका लेंथ 24 सेंटीमीटर और ब्रीथ कितनी है, 18 सेंटीमीटर, यानी कि अलग अलग है। लेंथ और ब्रीथ अलग अलग है, यानी कि शेप कौन सा हो गया, रेक्टेंगल। इसका फाइंड क्या करना है, पेरीमीटर। देखेंगे बेटा, फर्स्ट लेंथ राइट करेंगे बेटा। लेंथ कितनी है, 24 सेंटीमीटर, और ब्रीथ कितनी है बेटा, 18 सेंटीमीटर। सॉल्यूशन, तो पेरीमीटर क्या हो जाएगा बेटा इसका, पी इक्वल टू क्या होता है, two L plus B. Two length, length कितनी बेटा, 24, ब्रीथ कितनी है, 18, सॉल्व करेंगे, एट और फोर ट्वेल्व, ट्वेल्व की टू, कैरी वन, वन टू और टू फोर, यानी कि फोर्टी टू। टू का क्या करेंगे बेटा, मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट। पेरीमीटर है डिस्टेंस, यानी कि यूनिट लिखना नहीं बोलेंगे बेटा, सेंटीमीटर में गिवन था तो किसमें लिखेंगे, सेंटीमीटर, यानी कि पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल जो है टेबल दी गई है उसका आंसर कितना हो जाएगा, 84 सेंटीमीटर्स। ऐसे ही आप इसका बेटा क्वेश्चन नंबर 2 लगाएंगे, 3 लगाएंगे। ये भी देखो रेक्टेंगल शेप में है, ट्वेल्व इंटू फिफ्टीन, ये क्या है फिफ्टीन इंटू थर्टी सेंटीमीटर, यानी क्या है ये रेक्टेंगल शेप में है बेटा। ऐसे ही आप ये देखिए, ये स्क्वायर शेप है बेटा, ये भी 90 सेंटीमीटर है, ये भी 90 सेंटीमीटर है, यानी इसमें क्या लगेगा 4 into side. Perimeter equal to क्या हो जाएगा 4 इंटू साइड। ये भी रेक्टेंगल शेप है बेटा, ये फिर से कैसा शेप है, रेक्टेंगल है, क्यों 28 है, ये 32 सेंटीमीटर है। ऐसे ही आप कंप्लीट करेंगे यहाँ तक इसको। नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5 बताएंगे। Thank you.